This decision will not have any impact on our existing operations as well as our future plans Hinnberg Research Report के खुलासे के बाद से अडानी ग्रूप के शेरों में गिरावट का दौर लगाता जारी है बुद्वार अडानी ग्रूप के शेरों में करीब 30% की गिरावट के बाद कम्पनी ने अपना FPO वापस ले लिया है अडानी ग्रूप के FPO में सबसे ज्यादा निवेशन कॉर्पोरिट और विदेशी निवेश को ने किया था FPO में निवेश के लिए हासा उत्साह भी देखने को मिला था अडानी एंटरप्राइसिस लिमिटेड के FPO में अपने इशू प्राइस से 1.12 फीस्दी तेजी देखी गए दरसल जनवरी 2023 में हिंडनबर्ग ने एक रिपोर्ट में अडानी ग्रूप से खुल 88 सवाल पूछे थे हिंडनबर्ग ने अडानी ग्रूप की कंपनियों को ओवर वैल्यूट बताया था इस रिपोर्ट के सामने आने के बाद अडानी ग्रूप के शेरों में भारी गरावट आई इसके बाद अडानी ग्रूप ने 413 पन्नों में हिंडनबर्ग के सवालों के जवाब दिये रिपोर्ट के निशकर्ष में 88 प्रशनों को शामिल किया रिपोर्ट में दावा किया गया कि ये समू दशकों से शेरों के हेरफेर और अकाउंट की धोकाधड़ी में शामिल है हिंडनबर्ग रिसर्च क्या है आडानी समू को लेकर क्या रिपोर्ट जारी की गई है इस पर आदानी समू का क्या कहना है और हिंडनबर्ग समू से पहले किन कंपनियों पर इस तरह की रिपोर्ट जारी की है हिंडनबर्ग समू की विश्वसनियता पर क्यों सवाल किये जा रहे हैं हिंडनबर्ग रिसर्च एक वित्य शोध करने वाली कमपनी है जो इक्विटी, क्रेडिट और डेरिवेटिव मार्केट के आंक्रों का विशलेशन करती है इसकी स्थापना साल 2017 में नाथान एंडर्सर ने की है हिंडनबर्ग रिसर्च हेज़ फंड का कारोबार भी करती है इसे कॉर्पोरेट जगत की गतिविधियों के बारे में खुलासा करने के लिए जाना जाता है इस कमपनी का नाम हिंडनबर्ग आपदा पर आधारित है जो 1937 में हुई थी जब एक जर्मन यातरी हवाई पोत में आग लग गई थी जिसमें 35 लोग मारे गए थे कमपनी ये पता लगाती है कि क्या शेर मार्केट में कहीं गलत तरीके से पैसों की एराफेरी तो नहीं हो रही है क्या कोई कमपनी अकाउंट मिस मैनेजमेंट तो खुद को बड़ा नहीं दिखा रही है क्या कमपनी अपने फाइदे के लिए शेर मार्केट में गलत तरह से दूसरी कमपनीयों के शेर को बेट लगाकर नुकसान तो नहीं पहुचा रही है अडानी एंटरप्राइस लिमिटेड का पिछले दिनों एफपी ओ लाया गया था इससे कमपनी ने 20,000 करोड रुपे जुटाने का लक्ष रखा था शेर बजार में उतार चड़ाव के बीच मंगलवार को और कॉर्परेट्स और विदेशी निवेशकों ने अडानी एंटरप्राइस लिमिटेड के एफपी ओ को बेल आउट कर दिया था अडानी ग्रूप के शेरों में बुद्वार को भारी गिरावट देखने को मिली इनमें अडानी ग्रूप के दो शेरों ने निवेशकों को सबसे ज्यादा निराश किया अडानी एंटरप्राइस के शेरों में करीब 28 फीजदी और अडानी पोर्ट के शेरों में 19 फीजदी की गिरावट देखने को मिली इसके बाद अडानी का खुद का बयान सामने आया कर दो देखन पर अडानी को पेम्रान। इसके में व्या हम एक पने लगानी इसके आपना आव में। अज़नी इसके तो और अजदी सोफ भी अनने अट्रूप बिस ट्रूप कर नहीं। इन पर्दोर दी टीन आर्ट कोमुटी इन खुलकी पर दो मुझा आजा है हेविजी के लिए दित्थ इंटर्वाइट आजा है जैसे कि उन उन चाली कि उन पविछ ब्रॉप्टा इन विश्ड न यहां प्ता एंप तब ख़ता है। झाल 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 झाल